राहूल गाधी का ये वीडियो सोसल मीडिया पर जम कर तहलका मचा रहा है इस वीडियो को देखकर बीजेपी के सारे नेता इस वीडियो को डिलीट करने की मांग कर रहे हैं आखिर क्या है इस वीडियो में और राहूल गाधी ने ऐसा क्या कह दिया इससे बीजेपी के नेता इस वीडियो को डिलीट करने की मांग कर रहे हैं यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वारल हो रहा है और राहुल गांधी पर बिजेपी नेता ये फाई-ार करने की धंकी दे रहे हैं तो चलिए पहले आपको वीडियो दिखाते है जो सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल रहा है जब दो जेब कत्रे किसी की जेब काटना चाहते है तो सबसे पहले क्या करते हैं क्या करते हैं हाँ ध्यान हटाने का काम करते हैं एक आता है आपके सामने आता है और आपसे कोई ना कोई बातचीत करता है आपका ध्यान इधर उधर ले जाता है पीछे से दूसरा आता है जेब काट लेता है चला जाता है मगर जेब कत्रा सबसे पहले ध्यान हटाता है अब आप देखिए हिंदुस्तान में सबसे बड़े मुद्धे कौन से हैं सबसे बड़ा मुद्धा बेरोजगारी गरीबी महंगाई इनके बारे में आपने कभी टीवी पे देखा है कभी देखा आपने टीवी पे कि कोई बेरोजगार हुआ खड़ा है कहरा भाईया मैं बेरोजगार हूँ नहीं दिखेगा भाईयों और बहनों नरेंद्र मोधी जी का काम आपके ध्यान को इधर उधर करने का है और अदानी का काम आपके जेव काटने का है इस वीडियो में राहुल गाधी ने बीजेपी को जमकर धोया और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी समेत अदानी पर भी जमकर निसाना साधा जिससे भाजपाईयों के बीच आक्रोस दिख रहा है और हाली में राहुल गाधी ने नरेंद्र मोधी को 25 सब्द से भी संबोधित किया था जिससे वो और चर्चा में बने हुए हैं और भाजपाई इसका जमकर विरोध कर रहे हैं अभी के लिए बसितना ही मिलते हैं किसी दूसरी ऐसी खबर के साथ तब तक के लिए धन्यवाद